दोस्तों, जैसे कि आप वीडियो के अंदर देख सकते हो, कल 15 अगस्त 2024 को दोहा के अंदर अमेरिका, कतार, इजिप्ट और इजराइल की मीटिंग हुई। ये मीटिंग हुई है गाजा सीज फायर के बारे में, यानी कि इजराइल और गाजा के बीच में जो वॉर चल रहा है इसे कैसे रोका जा सकता है या फिर खत्म किया जा सकता है, इसके ऊपर कल मीटिंग शुरू हुई है और ये मीटिंग आज भी जारी है। तो अगर आने वाले दिनों में इजराइल और गाजा के बीच में सीज फायर होता है, यानी कि युद्धबंदी की न्यूज आती है, तो मुझे लगता है वो शॉर्ट टर्म के लिए गोल्ड सिल्वर के लिए निगेटिव न्यूज हो सकती है। दोस्तों, आप जब सुनते हो कि वॉर की शुरुआत हुई है तो गोल्ड सिल्वर के अंदर तेजी बनती है, तो उसी तरह से पॉसिबल है कि अगर इजराइल और गाजा के बीच में युद्धबंदी की न्यूज आती है तो वो शॉर्ट टर्म में गोल्ड सिल्वर के ऊपर इंपैक्ट ला सकती है और ये इंपैक्ट निगेटिव भी हो सकता है। तो कृपया ये बात को ध्यान में रखें। अमेरिका के अंदर कल महत्वपूर्ण रिटेल सेल्स का डेटा आ चुका है। मार्केट के अंदर ये एक्सपेक्टेशन था अमेरिका के अंदर रिटेल सेल्स 0.4% पे आ सकता है, लेकिन आप देख सकते हो एक्चुअल में डेटा आया है 1% पे, यानी कि मार्केट के एक्सपेक्टेशन को ये इकोनॉमिकल डेटा ने बहुत ही बड़े मार्जिन से बीट किया है, जो डॉलर के लिए पॉजिटिव है और गोल्ड सिल्वर के लिए ये निगेटिव संकेत दे रहा है। उसी तरह से आप कोर रिटेल सेल्स का डेटा भी देख सकते हो। मार्केट के अंदर ये एक्सपेक्टेशन था ये डेटा 0.1% पे आ सकता है, लेकिन एक्चुअल में ये डेटा आया है 0.4% पे, यानी कि ये डेटा भी मार्केट के एक्सपेक्टेशन से बहुत ऊपर है, जो डॉलर के लिए पॉजिटिव है और गोल्ड सिल्वर के लिए निगेटिव है। अमेरिका के अंदर कल तीसरा महत्वपूर्ण डेटा आया इनिशियल जॉबलेस क्लेम्स का, जिसे हम अनएम्प्लॉयमेंट रेट भी बोल सकते हैं। आप देख सकते हो मार्केट के अंदर ये एक्सपेक्टेशन था ये डेटा दो लाख छत्तीस हजार के पास आ सकता है, लेकिन एक्चुअल में डेटा आया है दो लाख सत्ताईस हजार के पास, यानी कि अनएम्प्लॉयमेंट घटी है, जो डॉलर इंडेक्स के लिए पॉजिटिव है और गोल्ड सिल्वर के लिए निगेटिव है। ये तीनों डेटा जो महत्वपूर्ण थे गोल्ड सिल्वर के लिए निगेटिव आए थे। उसके बावजूद भी आप देख सकते हो कल सिल्वर के अंदर एक बहुत ही अच्छी तेजी बनी है और सिल्वर ऊंचाई के पास बंद हुआ है। उसी तरह से आप गोल्ड को भी देख सकते हो। गोल्ड के अंदर शुरुआत में गिरावट आई थी, लेकिन ये गिरावट को गोल्ड ने रिकवर किया और आप देख सकते हो गोल्ड भी ऊपर आकर ही बंद हुआ है।
दोस्तों, स्ट्रॉन्ग इकोनॉमी डेटा के बाद भी अगर गोल्ड सिल्वर ऊपर बंद हो रहे हैं तो वो थोड़ा पॉजिटिव संकेत तो डेफिनेटली दे रहे हैं। गोल्ड अभी भी उसके लाइफ टाइम हाई के पास काम कर रहा है। गोल्ड अगर आने वाले हफ्तों में उसके लाइफ टाइम हाई के ऊपर ब्रेकआउट देता है तो गोल्ड के अंदर वहां से तेजी और बढ़ सकती है। सिल्वर 200 दिनों के एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज को टच करके ऊपर आया है और कल की क्लोजिंग सिल्वर के लिए अच्छा संकेत दे रही है। अब ये महत्वपूर्ण है कि सिल्वर 200 दिनों के एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज को रिस्पेक्ट करे और इसके ऊपर ही रहे। वीडियो खत्म करने से पहले मैं आपको फिर से एक बार बताना चाहूंगा, कल दोहा के अंदर इजराइल और गाजा के बीच में जो वॉर चल रहा है उसके ऊपर सीज फायर की मीटिंग हो रही है। तो अगर ये मीटिंग से सीज फायर की न्यूज कंफर्म होती है तो वो शॉर्ट टर्म में गोल्ड सिल्वर के लिए निगेटिव हो सकती है। तो ये न्यूज के ऊपर आप ध्यान जरूर रखें।